तो दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं कि हम कैसे अप्लाई करेंगे उद्योग आधार सर्टिफिकेट या फिर MSME सर्टिफिकेट, इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं और कितना टाइम लगता है इसको लेने में। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Deepak Baisla और ये video आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है, इसे अंत तक देखें।
तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, हम अप्लाई करना सीखेंगे MSME सर्टिफिकेट या कह सकते हैं हम उद्योग आधार या कह सकते हैं हम Udyam Registration. दोस्तों तो हम सबसे पहले अपनी वेबसाइट खोलेंगे, जो भी हमारी Udyam Registration की आप सेलेक्ट कर सकते हैं, गूगल पे डाल के उद्यम आधार रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपने गवर्नमेंट की दोस्तों वेबसाइट खोलनी है, थोड़ा ध्यान रखना है आपने, जो भी हमारी जो गवर्नमेंट की वेबसाइट दोस्तों आपने वो खोलनी है, Udyam registration dot G O V dot in, यानी कि ये वेबसाइट आपने यूज़ करनी है, इस पर क्लिक करना है दोस्तों। और दोस्तों ये विंडो हमारी खुल जाएगी, आपने सेलेक्ट करना है अपने बिजनेस के लिए दोस्तों। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पे दो चीज़ें कि अगर आपने रजिस्टर करना है पहली बार, आप नए एंटरप्रेन्योर हो, आप पहली बार अप्लाई करना चाहते हैं दोस्तों, तो आप पहला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। अगर आपने माइग्रेट किया है अपना जो है, माइग्रेट किया है उद्यम के अंदर, MSME से उद्यम में किया है माइग्रेट, तो आपको जिनके पास पहले से ही यूएएम है उनको इसके थ्रू करना है, या जिनके पास registration as a UAM है थ्रू असिस्टेड फाइलिंग के थ्रू, तो उनको यहाँ अप्लाई करना है। तो दोस्तों हम किसी का फ्रेशर अभी अप्लाई कर रहे हैं Udyam Registration, तो हमें ऑप्शन सेलेक्ट करना है पहले वाला। हम पहली बार किसी का अप्लाई कर रहे हैं दोस्तों Udyam Registration, MSME सर्टिफिकेट या उद्योग आधार, तो हम क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे। जैसी दोस्तों आप यहाँ पे डालेंगे तो ये बेसिकली देखा जाए, आप देख सकते हैं ऊपर लिखा है कि Udyam Registration फॉर्म आपका खुलेगा फॉर न्यू एंटरप्राइज, जो कि अभी तक रजिस्टर्ड नहीं है एज अ MSME. तो दोस्तों हम यहाँ पे डालेंगे सबसे पहले आधार। आपको पता ही होगा दोस्तों कि हमें इसमें जो सारा प्रोसेस होता है वो आधार के थ्रू होता है। तो दोस्तों इसमें हम आधार नंबर डालेंगे जिसका हम अप्लाई करने वाले हैं। उसका दोस्तों हमें यहाँ पे उद्यमी का नाम डालना है, बेसिकली जो भी एंटरप्रेन्योर है दोस्तों उनका नाम डालना है हमें यहाँ पे। और दोस्तों वैलिडेट करके इन्फॉर्मेशन हमें सीधा जनरेट करना है ओटीपी। हम दोस्तों यहाँ पे डालेंगे जो भी हमारा ओटीपी आया है उसको वैलिडेट करेंगे दोस्तों। वैलिडेट करने के बाद दोस्तों ये हमसे नेक्स्ट स्टेप जो है वो पूछेगा कि आप कौन सी ऑर्गेनाइजेशन हो, आप बेसिकली प्रोप्राइटर हो, आप एचयूएफ हो, पार्टनरशिप हो, कोऑपरेटिव हो, प्राइवेट लिमिटेड, पब्लिक लिमिटेड या एलएलपी, सोसाइटी, ट्रस्ट, आप क्या हो दोस्तों। आपने वहाँ पे वो टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आपने सेलेक्ट करना है यहाँ पे दोस्तों। हमें दोस्तों यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन सेलेक्ट करना है, जैसे हम इस केस में प्रोप्राइटर का कर रहे हैं, और साथ में पैन कार्ड डालना है आपको।
पैन वैलिडेट करना दोस्तों। दोस्तों ये आपका वैलिडेट हो चुका है दोस्तों। उसके बाद हम चलते हैं इसके अगले पॉइंट पे कि आपसे ये पूछेगा, देखिए आपसे बता रहा है कि आपका पैन सक्सेसफुली वेरीफाई हो चुका है। दोस्तों अभी आपसे पूछ रहा है कि have you filed the ITR for previous year उन्नीस बीस की यहाँ पे बात कर रहा है। अगर आपने फाइल कर दिया तो आपने यस करना है, नहीं करिए तो आपने नो करना है। उसके दोस्तों आपसे फर्दर इन्फॉर्मेशन पूछ रहा है कि आपका बेसिकली आईटीआर टाइप आपने क्या भरा है। तो दोस्तों आपने आईटीआर टाइप सेलेक्ट करना है जो भी आपने भरा है। साथ में दोस्तों आपसे पूछ रहा है कि आपके पास GST है, यस और नो में आपने जवाब देना है। अगर यस है तो हम यस करेंगे। उसके दोस्तों ये जो नाम होगा, नेम ऑफ एंटरप्रेन्योर जो होगा, ये ऑटोमेटिकली अपने पैन और आधार से दोस्तों अपने आप यहाँ पे ऑटो पॉपुलेट हो जाएगा। उसका दोस्तों आपने डालना है छठे पॉइंट के अंदर मोबाइल नंबर, साथ में अपनी ईमेल आईडी दोस्तों डालनी है यहाँ पे। उसके बाद दोस्तों आपने अपनी सोशल कैटेगरी सेलेक्ट करनी है कि आप जनरल हैं, एस सी एस टी में या ओबीसी में आते हैं। दोस्तों आपने फिर जेंडर क्लिक करना है अपना, मेल फीमेल या अदर्स में जो भी आते हैं। स्पेशली एबल्ड दिव्यांग तो नहीं है दोस्तों, तो वो भी सिलेक्ट करना है आपने। तो दोस्तों हमें डालना है एंटरप्राइज का नाम यहाँ पे, हमने एंटरप्राइज का दोस्तों नाम डाल दिया। अब हम नीचे चलेंगे दोस्तों। अगर दोस्तों हमारा कोई प्लांट है, हमारा कोई यूनिट नेम है, यानी कि बेसिकली मैं कह सकता हूँ ब्रांचेज हैं या कोई आपका मैन्युफैक्चरिंग प्लांट के आपके कई जगह प्लांट्स जैसे होते हैं हमारे अक्सर मैन्युफैक्चरिंग के केस में, तो आपने वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे डालनी है। ऐड मोर पे क्लिक करना है और नीचे दोस्तों उस जो प्लांट का, उस जो यूनिट नेम है बेसिकली उसका कंप्लीट यहाँ पे आपने एड्रेस देना है। दोस्तों आपने ऑफिशियल एड्रेस अपना डालना है जो भी है। उसके बाद आप ये आपसे चौदह पॉइंट के अंदर पूछेगा कि क्या आपने पहले कोई ईएम या फिर उद्योग आधार रजिस्ट्रेशन तो नहीं ले रखा है दोस्तों, तो आपने एनए पे क्लिक करना है। आपका साथ में दोस्तों पूछेगा स्टेटस ऑफ, पूछेगा एंटरप्राइज कि आपकी डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन क्या है। तो दोस्तों आप ये इन्फॉर्मेशन GST के बेसिस पे डाल सकते हैं दोस्तों, जो आपका GST सर्टिफिकेट है उससे डाल सकते हैं, या फिर मैं कह सकता हूँ अगर आपका कोई कंपनी के केस में प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो सीओआई के बेस में, यानी कि सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन जो होता है दोस्तों उसके बेसिस पे डाल सकते हैं। तो जैसे इस केस में हम प्रोप्राइटर का कर रहे हैं तो हम यहाँ पे GST के बेस पे, उसके उसने GST ले रखा है तो हम उसके GST के बेस पे दोस्तों यहाँ पे उसका डालेंगे। दोस्तों आपसे पूछेगा कि आपका बिजनेस कमेंस हो चुका है, यस। आप दोस्तों डेट भी डालेंगे यहाँ पे कब से हुआ है। दोस्तों आपसे पूछेगा फिर बैंक की डिटेल, आपने बैंक की इंफॉर्मेशन डालनी है। और दोस्तों उसके बाद आपको सत्रह पॉइंट में पूछेगा कि आप एक्टिविटीज़ बेसिकली क्या करते हैं। दोस्तों हमारा ये सर्विस का केस है, हमने सर्विस यहाँ पे सेलेक्ट किया है। उसके बाद दोस्तों आगे पूछेगा आपसे सर्विसेज के केस में फर्दर आपसे पूछेगा दोस्तों नेशनल इंडस्ट्रियल क्लासिफिकेशन कोड आपने दोस्तों यहाँ पे डालना है। सर्विस के केस में क्या कोड होगा।
दोस्तों फिर आपने डालना है अपने नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ हमारे यहाँ पे कितने हैं। दोस्तों बेसिकली आप अगर आप देखेंगे कि जैसे हमने ऊपर सेलेक्ट किया था कि हमने अपना आईटीआर हमने भरी हुई है, राइट, और आईटीआर हमने यहाँ पे थ्री, फाइव और सिक्स का ऊपर हमने दोस्तों आप देखेंगे तो मैं दिखा देता हूँ, हमने वहाँ पे चेक किया था वो बॉक्स जो हमने इनेबल किया था कि हमने आईटीआर अपनी फिल की हुई है दोस्तों। तो इसका मतलब जैसे हमने यहाँ पे क्लिक किया तो हमारा जो नीचे का डाटा है, जो भी रिक्वायर्ड डाटा है, वो ऑटो पॉपुलेट अपने आप हो जाएगा दोस्तों वहाँ से। अगर ये नहीं करते दोस्तों तो फिर हमें भरना पड़ता, लेकिन जैसे हमने इसको यहाँ पे आईटीआर पे येस कर दिया है तो नीचे का जो डाटा है दोस्तों उन्होंने यहाँ पे क्या बोला आप ध्यान से पढ़ेंगे कि सिंस आपका जो पैन है, आपकी जो डब्ल्यू डी जो टर्नओवर है वो ऑटो पॉपुलेट हो जाएगी, ऑटो फिल हो जाएगी आपकी आईटीआर से जो उस साल की आपने भरी है, क्योंकि आपने ऊपर उस जो उस बॉक्स को चेक किया है, आपने सेल्फ डिक्लेरेशन जो दिया है उसमें आपने उसको ओके किया है, तो इसलिए वो इन्फॉर्मेशन आपकी ऑटोमेटिकली वहाँ से ले ली जाएगी। उसके दोस्तों आप इंटरेस्टेड हो, अगले पॉइंट में पूछेगा कि आप इंटरेस्टेड हो गवर्नमेंट ई मार्केट पोर्टल पे, आपने करना है येस या नो। आप इंटरेस्टेड हो ट्रेड्स के अंदर, आपने करना है येस और नो दोस्तों यहाँ पे। उसके बाद दोस्तों लास्ट स्टेप आपसे पूछेगा सबमिट एंड गेट फाइनल। दोस्तों आपसे पूछेगा ये इन्फॉर्मेशन कि आप अपना जो डाटा है वो आप करेक्ट है कि नहीं है। दोस्तों जैसे ही हमने सबमिट किया दोस्तों हमारे पास ये ओटीपी आएगा, ओटीपी दोस्तों आपने यहाँ पे डालना है, साथ में दोस्तों आपने कैप्चे कोड मेंशन करना है और फाइनल दोस्तों सबमिट। जैसे आप सबमिट करेंगे आपसे इन्फॉर्मेशन पूछेगा कि you are not able to, you will not able to change the data, okay. और दोस्तों आप देखोगे कि आपका Udyam Registration दोस्तों यहाँ पे सक्सेसफुली जनरेट हो गया है। तो दोस्तों ये आपका Udyam Registration एक रेफरेंस नंबर आ गया है, इसको आप प्रिंट यहाँ पे जाके दोस्तों कर सकते हैं प्रिंट उद्यम सर्टिफिकेट में। और आपके पास दोस्तों एक ईमेल भी आएगा जिसके अंदर ये सर्टिफिकेशन रेफरेंस नंबर होगा, तो आप उसके बेसिस पे भी दोस्तों वेबसाइट पे जाके यहाँ पे प्रिंट आउट निकाल सकते हैं दोस्तों। तो हमने यहाँ पे सारा सीखा सिस्टम कि हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं उद्यम आधार रजिस्ट्रेशन नंबर।
आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और इस वीडियो ने दोस्तों आपको कुछ ना कुछ सॉल्यूशन प्रोवाइड किया होगा दोस्तों, इसलिए हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। हमारे चैनल को नीचे लाल बटन है उसे दबाएं ताकि आपको ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो टाइम टाइम पे मिलती रहे। Thank you.